डॉक्टर बीशी रॉई जी की स्मृति में मनाया जाने वाला एक दिन हमारे डॉक्टर्स के हमारी मेडिकल फेटरनेटी के उच्चतम आदर्शों का प्रतीक है खास्तोर पर पिछले डेड़ साल में हमारे डॉक्टर्स ने जिस तरह देशवाश्यों की सेवा की है वो अपने आप में एक मिसाल है मैं एक सो तीस करोड देश वाश्यों की और से देश के सभी डॉक्टर्स को धन्यवाद देता हूं आभार प्रगड़ करता हूं साथियों डॉक्टर्स को इस्वर का दूसरा रूप कहा जाता है और वो ऐसे ही नहीं कहा जाता है कितने ही लोग ऐसे होंगे जिनका जीवन किसी संकट में पढ़ा होगा किसी बिमारी या दुरगटना का सिकार हुआ होगा या फिर कई बार हमें ऐसा लगने लगता है कि क्या हम किसी हमारे अपने को खो देंगे लेकिन हमारे डॉक्टर्स ऐसे मौकों पर किसी देवयूत की तरह जीवन की दिशा बदल देते हैं हमें एक नया जीवन दे देते हैं साथियों आज जब देश कोरोना से इतनी बड़ी जंग लड़ रहा है तो डॉक्टर्स ने दिन रात महनत करके लाखों लोगों का जीवन बचाया है यह पुन्य कार्य करते हुए देश के कई डॉक्टर्स ने अपना जीवन भी न्योचावर कर दिया मैं जीवन आहूत करने वाले इन सभी डॉक्टर्स को अपनी विनम्र स्द्राजली अर्पित करता हूं और परिवार के प्रती अपनी संवेधना व्यक्त करता हूं साथियो कोरोना से लड़ाई में जीतनी चुनोतियां आई हमारे वैज्याने को डॉक्टर्स ने उतने ही समाधान तला से प्रभावी दवाईयां बनाई आज हमारे डॉक्टर्स ही कोरोना के प्रोटोकॉर्स बना रहे हैं उन्हें लागू करवाना ने में मदद कर रहे हैं यह वाईयरस नया है इसमें नए नए मुटेशन भी हो रहे हैं लेकिन हमारे डॉक्टर्स की नॉलेज़ उनके एक्स्पिरियंस उनके अनुभव वाईयरस के इन खत्रों और चैलेंजिस का मिलकर मुकाबला कर रहे हैं इतने दशकों में जिस तरह का मेडिकल इन्फरस्रक्चर देश में तयार हुआ था उसकी सिमाए आप भली भाती जानते हैं पहले के समय में मेडिकल इन्फरस्रक्चर को किस तरह नजर अंदाज किया गया था इससे भी आप परिचीत है हमारे देश में जनसंख्या का दवाव इस चुनोती को और कठिन बना देता है बावजूद इसके कोरोना के दोरान अगर हम प्रती लाग जनसंख्या में संक्रमन को देखें मृत्युदर को देखें तो भारत की स्थिती बड़े बड़े विक्सीत और सम्रुद्ध देशों की तुलना में कहीं समली हुई रही है किसी एक जीवन का असमय समावत होना उतना ही दुखद है लेकिन भारत ने कोरोना से लाखों का जीवन बचाया भी है इसका बहुत बड़ा स्रे हमारे परिश्यमी डॉक्टर्स हमारे हेल्थ केर वर्कर्स हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स को जाता है साथियों यह हमारी सरकारी है जिसने हेल्थ केर पर सबसे अथिक बल दिया है पिछले वर्ष फर्स वेव के दौरान हमने लगबग पंदरा हजार करोड रुपिये हेल्थ केर के लिए आवंटित किये थे जिससे हमारे हेल्थ इंफरस्रक्टर को बढ़ाने में मदद मिली इस साल हेल्थ सेक्टर के लिए बजट का एलोकेशन दो गुने से भी जादा यानि दो लाग करोड रुपिये से भी अधिक किया गया अब हम ऐसे क्षित्रों में हेल्थ इंफरस्रक्टर को मजबुत करने के लिए पचास हजार करोड रुपिये की एक क्रेडिट गरेंटी स्कीम लेकर आये हैं जहां स्वास्त सुविधाओं की कमी है हमने बच्चों के लिए जरूरी हेल्थ इंफरस्रक्टर को ससक्त करने के लिए भी 22 हजार करोड रुपिये से ज़्यादा आवंटित किये हैं आज देश में तेजी से नए एम्ज खोले जा रहे हैं नए मेडिकल कॉलेज बनाए जा रहे हैं आदुनिक हेल्थ इंफरस्रक्टर क्षर कड़ा किया जा रहा है 2014 तक जहां देश में केवल 6 एम्ज से वहीं इन 7 सालों में 15 नए एम्ज का काम शुरू हुआ है मेडिकल कॉलेज के संख्या भी करीब डेड़ गुना बड़ी है इसी का परणाव है कि इतने कम समय में जहां अंडर ग्रजुएट सीट्स में डेड़ गुने से ज़्यादा की वृद्धी हुई है वहीं PG सीट्स में 80 परसंट इजाफा हुआ है यानि यहां तक पहुंचने के लिए जो संगर्ष आपको करना पड़ा वो कठिनाई है हमारे युवाओं को आपके बच्चों को नहीं उठानी पड़ेगी दूर सुदूर खेत्रों में भी हमारे जादा से जादा युवाओं को डॉक्टर बनने का आउसर मिलेगा उनकी प्रतिभा को उनके सपनों को नई उडान मिलेगी मेडिकल सेक्टर में हो रहे हिन बडलाओं के बीच डॉक्टर्स की सुरक्षा के लिए भी सरकार प्रतिवद्ध है हमारी सरकार ने डॉक्टर्स के खिलाप हिंसा को रोकने के लिए पिछले वर्षी कानून में कई कड़े प्रावधान किये हैं। इसके साथ ही हम अपने कोविड वोर्यर्स के लिए फ्री इंसरेंस कवर स्किम भी लेकर आए हैं। साथियों कोरोना के खिलाप देश की लड़ाई हो या मेडिकल विवस्ता सुधारने का देश का लक्ष इन सब में आप सभी को महत्वपण भूमी का आदा करनी हैं। उधान के तौर पर जब आप सभी ने पहले फेज में वैक्सिन लगवाई तो उससे देश में वैक्सिन को लेकर उत्सा और विश्वास कई गुना बढ़ दया। इसी तरह जब आप लोगों को कोवीड एप्रोप्रेट बिहेवियर का पानन करने के लिए कहते हैं तो लोग पूरी सद्धा से उसका पानन करते हैं। मैं चाहूंगा आप अपनी इस भुमिका को और सक्रियता से निभाएं, अपना दाइरा और ज़्यादा बढ़ाएं। साथियों, इन दिनों एक और अच्छी चीज हमने देखी हैं कि मेडिकल फेटरिनिटी के लोग योग के बारे में जागरुकता फैलाने के लिए बहुत आगे आए हैं। योग को प्रचारीत प्रसारीत करने के लिए जो काम आज हज़ी के बाद पिछली श्रतादी में किया जाने चाहिए था, वो अब हो रहा है। इस कोरोना के काल में योग प्रानायम का लोगों के स्वास्थ पर किस तरह सकारात्वक प्रभाव पढ़ रहा है। पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन से निपटने में योग किस तरह मदद कर रहा है। इसके लिए आधुनिक मेडिकल साइंस से जुड़े कई समस्तानों द्वारा एविडेंज बेज स्टडिज कराई जा रही है। इस पर आप में से कई लोग काफी समय दे रहे हैं। साथियों आप लोग मेडिकल साइंस को जानते हैं, एक्सपर्ट हैं, स्पेशालिस्ट हैं और एक भारतिय को योग को समझना भी स्वाभाईव ग्रूप से आसान होता है। जब आप लोग योग पर स्टडि करते हैं, तो पूरी दुनिया इसे बहुत सीरियस्ली लेती हैं। क्या आयाय में इसे मिशन बोड में आगे बढ़ा सकती हैं, योग पर एविडेंस बेज स्टडि को साइंटिफिक तरीके से आगे ले जा सकती हैं। एक प्रयास ये भी हो सकता है कि योग पर स्टडिज को इंटरनेस्टन जनरल्स में पब्रिश किया जाए, उसे प्रचारित किया जाए। मुझे विश्वास है कि ये स्टडिज दुनिया भर में डॉक्टर्स को, अपने पेशन्स को योग के बारे में और जागरूत करने के लिए भी प्रोसाइद करेगी। साथियों, जब भी हाडवर्क, टैलेंट और स्कील की बात आती हैं, तो इनमें आपका कोई मुकाबला नहीं है। मैं आपसे यह भी अनुरोद करना चाहता हूँ, कि आप पूरे एटेंशन के साथ ही अपने अनुभवों का डॉक्युमेंटेशन भी करते रहें। पेशन के साथ आपके एक्स्परेंशिस का डॉक्युमेंटेशन बहुत ही अहम है। साथ ही मरीज के सिम्टम्स, ट्रीटमेंट प्लान और उनके रिस्पॉंस का भी डिटेल डॉक्युमेंटेशन होना चाहिए। यह एक रिसर्च स्टडी के रूप में भी हो सकता है जिसमें विभिन प्रकार की दमावों और ट्रीटमेंट के असर को नूट किया गया हो। जितनी बड़ी संख्या में आप मरीजों की सेवा और देखभाल कर रहे हैं उसके हिसाब से आप पहले से ही दुनिया में सबसे आगे हैं। यह समय यह भी सुनिशित करने का है कि आपके काम का आपकी साइन्टिफिक स्टडीज का दुनिया संग्यान ले और आने वाली पीडी को उसका लावी भी मिले इससे दुनिया को जहां मेडिकल से जुड़े कई जटिल सवालों को समझने में आसानी होगी वही उसके समाधान की दिशा भी मिलेगी. COVID की यह हमारी इसके लिए एक अच्छा स्टाटिंग पोइंट हो सकता है. वैक्सिन किस प्रकार से हमारी मदद कर रही है किस प्रकार से Early Diagnosis का लाब मिल रहा है और एक Particular Treatment किस प्रकार से हमारी सहायता कर रहा है क्या हम इसको लेकर ज्यादा से ज्यादा स्टडीज कर सकते हैं पिछली शताब्दी में जब महामारी आई थी आज उसका documentation बहुत उपलब्द नहीं है आज हमारे पास technology भी है और हम अगर COVID से कैसे मुकामला किया गया है इसके practical अनुभवों का documentation करते हैं तो वो भविश में पूरी मानवता के लिए बहयत मददगार साबित होगा आपका यह अनुभव देश के medical research को एक नई गती भी देगा अंत मैं मैं यही कहूंगा कि आपकी सेवा आपका स्रम सरवे भवन्तु सुकेनव के हमारे संकल्ब को अवश्य सिद्ध करेगा हमारा देश कुरोना से भी जीतेगा और विकास के नए आयाम भी हासिल करेगा इनी शुब कामनाओं के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद